तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत की तरफ से बड़े मात्रा में Transport aircraft को खरीदने को लेकर इरादा बनाया जा रहा है और indian air force के 56 C-295 aircraft के डील के बाद अब indian air force की तरफ से करीबन और 60 से लेकर 80 के संख्या में medium transport aircraft को खरीदने को लेकर अपने एक इरादे का जिक्र किया गया। पर दोस्तों, इस इरादे का जिक्र को थोड़ा ही समय हुआ और अब बताया जा रहा है कि शायद इतने बड़े संख्या में indian air force की तरफ से medium transport aircraft को ना खरीदा जाए। दोस्तों, कुछ मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि एमटीए टेंडर के जो रिक्वायरमेंट है उसे शायद indian air force की तरफ से घटा दिया जाए, मतलब शायद indian air force 80 के संख्या में medium transport aircraft को अब और ना खरीदे। और दोस्तों, ये कहना है असल में ब्राजीलियन एरोस्पेस कंपनी Embraer का। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि Embraer भी उन कंपनियों में शामिल है जो कि भारत को medium transport aircraft के अंतर्गत अपने एयरक्राफ्टों का ऑफर किया है। रिपोर्ट के मुताबिक Embraer कंपनी के द्वारा भारत के सामने सी थ्री नाइन्टी मिलेनियम एयरक्राफ्टों का ऑफर रखा गया है और Embraer कंपनी का मानना है कि indian air force करीबन 25 से 30 medium transport aircraft का तलाश कर रहा है। Embraer कंपनी का यह भी मानना है कि नॉर्थ और ईस्ट के बॉर्डर में चाइना के प्रेशर को देखते हुए ही भारत के तरफ से इस तरीके के aircraft का तलाश किया जा रहा है जो कि पहाड़ी ऊंचाई में आसानी से ऑपरेट कर सके और उबर खाबड़ या अनप्रिपेयर्ड एयर स्ट्रिप में भी लैंडिंग कर सके और वहां से अपने काम को अंजाम दे सके। और इन्हीं कारणों के वजह से Embraer कंपनी के द्वारा अपने एयरक्राफ्टों को एक परफेक्ट aircraft के रूप में भी दावा किया जा रहा है। और कंपनी का कहना है कि ये जो aircraft है, मतलब c three ninety millennium aircraft 26 ton payload के साथ भारत के डिमांड को संपूर्ण रूप से पूरा कर सकता है। दोस्तों, Embraer कंपनी का ये भी कहना है कि उनके जो मिलेनियम aircraft है ये असल में एक रिलायबल, वर्सेटाइल और बेस्ट प्राइस में भारत के सामने ऑफर किया गया aircraft है। वहीं पे दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो indian air force के ऑपरेशन के लिए फिलहाल indian air force के पास C-130J super Hercules और सी सेवनटीन ग्लोबमास्टर जैसे एयरक्राफ्टों के साथ रशियन इल्यूजन 76 जैसे प्लेटफॉर्म भी है। पर दोस्तों, Embraer कंपनी का ये कहना है कि पहाड़ी ऑल्टीट्यूड में इन एयरक्राफ्टों से बेहतर परफॉर्मेंस असल में उनके c three ninety millennium एयरक्राफ्टों का होगा। c three ninety millennium aircraft असल में कई तरीके के मिशनों को अंजाम दे सकता है, जिनमें cargo, ट्रूप्स, व्हीकल, इवन इक्विपमेंटों को कैरी करने का क्षमता है। और दोस्तों, ये शॉर्ट अनप्रिपेयर्ड रनवे के ऊपर भी ऑपरेशंस को अंजाम दे सकता है। इवन रिमोट एरिया जहां पे कि अन्य aircraft अपना पहुंच नहीं बना सकता है, वहां तक ये जो aircraft है ये अपना पहुंच बना सकता है। अब दोस्तों, यहाँ पे जिन कंपनियों के तरफ से अपने हथियारों को बेचने का प्रयास किया जाता है, लगभग वो सभी कंपनी इसी तरीके का ही दावा करता है। और Embraer कंपनी की तरफ से अगर अपने एयरक्राफ्टों को लेकर ऐसा कोई दावा किया जा रहा है तो ये कोई हैरानपूर्ण बात नहीं है। पर दोस्तों, असल में हैरान करने वाला बात यह है कि कंपनी का दावा यह है कि indian air force असल में 25 से 30 एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहता है। वहीं पे अगर indian air force के टेंडर को देखा जाए तो यहाँ पे 40, 60 और 80 एयरक्राफ्टों को खरीदने का और रिक्वेस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन में यह भी कहा गया है कि एयरक्राफ्टों के जो पेलोड क्षमता है वो करीबन 19 टन से लेके 30 टन के दरमियान होना चाहिए। इवन दोस्तों, ये भी बताया गया है कि इन एयरक्राफ्टों को खरीद के indian air force अपने बेड़े के पुराने हो चुके Antonov A N thirty two एयरक्राफ्टों को रिटायर करेगा, जबकि अगर संख्या को तुलना किया जाए तो यहाँ पे काफी सारे अलग अलग तरीके के बातों का भी खुलासा हो रहा है, जिनमें अगर Antonov A N thirty two एयरक्राफ्टों के संख्या को indian air force में देखा जाए तो ये करीबन 100 के आसपास है, जबकि indian air force 80 मैक्सिमम एयरक्राफ्टों को खरीदना चाहता है। और वहीं पे Antonov A N thirty two एयरक्राफ्टों के अगर पेलोड क्षमता को देखा जाए तो ये करीबन सात से नौ टन के दरमियान है। तो वहीं पे भारत जिन एयरक्राफ्टों को इसके रिप्लेसमेंट के रूप में खरीदना चाहता है वो इससे तीन से चार गुना अधिक पेलोड में भारी है। मतलब दोस्तों यहाँ पे कुछ ना कुछ अलग सोच indian air force की तरफ से अवश्य रखा जा रहा है। हालांकि Embraer कंपनी की तरफ से प्रयास तो बहुत किया जा रहा है, लेकिन अगर देखा जाए तो Embraer कंपनी के सामने indian air force के इस टेंडर को हासिल करना इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि चुनौती के रूप में यहाँ पे दो और aircraft है, जिनमें एक aircraft तो ऑलरेडी indian air force के बेड़े में है, जिसके कारण ये एटलीस्ट Embraer कंपनी के c390 एयरक्राफ्टों से स्ट्रॉन्ग दावेदार के रूप में देखा जा रहा है। जबकि दूसरे तरफ दूसरा जो aircraft है वो एक हैवी लोड aircraft है जो कि India के और भी कई तरीके के आवश्यकताओं को पूरा कर सकता है। बेसिकली दोस्तों मैं यहाँ पे जो दोनों एयरक्राफ्टों का जिक्र कर रहा हूँ वो है लॉकहीड मार्टिन कंपनी के C-130J super Hercules aircraft जो कि 20 टन तक पेलोड को कैरी कर सकता है और रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका के द्वारा इन एयरक्राफ्टों का ऑफर भारत के सामने रखा गया है। जबकि दूसरा aircraft है Airbus कंपनी के a400m aircraft जो कि 37 टन तक पेलोड को कैरी कर सकता है और इसका ऑफर भी Airbus कंपनी के द्वारा भारत के सामने रखा गया। और आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल तो ये जो एयरक्राफ्टों के पेलोड क्षमता है ये भारत के द्वारा जारी किया गया टेंडर के मुकाबले में अधिक है, लेकिन कुछ रिपोर्टों के मुताबिक शायद ये पेलोड क्षमता भारत के टेंडर के लिए कोई ज्यादा बड़ा मुश्किल का बात ना हो। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे indian air force के एमटीए मतलब medium transport एयरक्राफ्टों को लेकर चर्चा हो रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ और एक बड़े डेवलपमेंट के बारे में भी आप लोगों को बता देता हूँ। बेसिकली दोस्तों ये डेवलपमेंट Airbus के C-295 aircraft को लेके है और आप लोगों को पता होगा कि इन एयरक्राफ्टों को भारत की तरफ से बड़े मात्रा में खरीदा गया है और इन एयरक्राफ्टों का निर्माण भारत में Airbus और Tata Advanced Systems की तरफ से पार्टनरशिप में किया जा रहा है। लेकिन वहीं पे रिपोर्ट ये भी आ रहा है कि इस पार्टनरशिप की तरफ से C-295 एयरक्राफ्टों के सप्लाई चेन को और स्ट्रेंथन करने को लेके अब काम किया जा रहा है, जो कि दोस्तों और एक इंडिकेशन भी देता है कि शायद indian air force और अतिरिक्त मात्रा में इन एयरक्राफ्टों को आने वाले समय में खरीद सकता है। तो दोस्तों indian air force के पुराने हो चुके एवरो एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करने के लिए indian air force के द्वारा Airbus कंपनी के C-295 एयरक्राफ्टों को खरीदा गया है और रिपोर्ट के मुताबिक ये जो डील है ये करीबन 56 एयरक्राफ्टों को लेके है, जिनमें से पहला aircraft यहाँ पे हाल ही में ही indian air force को सौंपा गया है, तो वहीं पे बाकी एयरक्राफ्टों को भी सौंपने को लेकर तैयारी किया जा रहा है। अब दोस्तों ये जो डील है ये कोई नॉर्मल डील नहीं है, बल्कि मेक इन India इनिशिएटिव के अंतर्गत डील हुआ है, जिसमें 56 एयरक्राफ्टों में से करीबन 40 aircraft भारत में Airbus और टाटा कंपनी के फैसिलिटी के द्वारा निर्माण किया जाएगा, जबकि बाकी के 16 aircraft असल में स्पेन के फैसिलिटी से बन के भारत को मिलेगा। और दोस्तों अब रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि शायद indian air force के ये 56 एयरक्राफ्टों के अलावा इंडियन कोस्ट गार्ड और इंडियन नेवी के तरफ से एडिशनल 15 और एयरक्राफ्टों को परचेस किया जाए, जो कि मीडियम मेरीटाइम पेट्रोल aircraft के रूप में होगा, जिससे कि इन एयरक्राफ्टों के जो ऑर्डर है वो बढ़ के 71 तक हो जाएगा और भारत में 40 के जगह में करीबन 55 एयरक्राफ्टों को मैन्युफैक्चर किया जाएगा।
हालाँकि दोस्तों, कुछ मीडिया आउटलेट का ये भी मानना है कि इतने कम संख्या के एयरक्राफ्टों को मैन्युफैक्चर करने के लिए भारत की तरफ़ से इतना बड़ा इनिशिएटिव लेते हुए Airbus के संपूर्ण मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी भारत में नहीं बनाया जा रहा है, बल्कि इसके पीछे कहानी कुछ और है और भारत और बड़े मात्रा में एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर इरादा बनाएगा जब इन एयरक्राफ्टों के प्रोडक्शन एक बार भारत में शुरू हो जाएगा। वहीं पे दूसरी तरफ़ अगर एंटोनोव ए एन थर्टी टू एयरक्राफ्टों को भी देखा जाए तो इसका जो क्षमता है ये सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों के बराबर है और इन कारणों के वजह से कुछ एक्सपर्टों का ये भी मानना है कि एंटोनोव ए एन थर्टी टू एयरक्राफ्टों को तो basically C two nine five एयरक्राफ्टों के द्वारा ही रिप्लेस किया जाएगा और Medium Transport एयरक्राफ्टों का जो टेंडर है यह असल में indian air force के ताकत को और एनहेंस करने को लेके है ताकि पहाड़ी एरिया में टैंकों को लेके मतलब जो लाइट टैंक बनाया जा रहा है उसे लेके aircraft उड़ान भर सके और तुरंत ही ज़रूरत पड़ने पे पहाड़ी एरिया में टैंकों का डिप्लॉयमेंट किया जा सके। अब दोस्तों सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों के सप्लाई चेन को और मज़बूत करने के जो इरादा Airbus और Tata Advanced Systems की तरफ़ से किया जा रहा है, ये भारत को असल में आने वाले समय में या फिर कह तो लॉन्ग टर्म के लिए एक बहुत बड़ा बेनिफिट देगा और ये जो aircraft है मतलब सी टू नाइन फाइव aircraft इसके सर्विसेबिलिटी को आसान करेगा। फ़िलहाल दोस्तों, अगर सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों को देखा जाए तो ये एक मिलिट्री Transport aircraft है जिसे कि Airbus कंपनी की तरफ़ से निर्माण किया गया है और इन एयरक्राफ्टों का फ़र्स्ट फ़्लाइट 28 नवंबर 1997 में हुआ था तो वहीं पे इसे आज से करीबन 22 साल पहले मतलब साल 2001 में इंट्रोड्यूस किया गया था। फ़िलहाल दोस्तों Airbus कंपनी की तरफ़ से 200 से भी अधिक ऐसे एयरक्राफ्टों का निर्माण किया जा चुका है, जिसका इस्तेमाल दुनिया भर में पंद्रह देशों के द्वारा किया जा रहा है। दोस्तों सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों के अगर फीचर्स को देखा जाए तो रिपोर्ट के मुताबिक इस Transport aircraft को फ्लाई करने के लिए केवल मात्र दो क्रू मेंबर का ज़रूरत होता है और ये एक ही बार में 73 ट्रूप्स या फिर 48 पैराट्रूपर्स या 12 स्ट्रेचर्स को और मेडिकल अटेंडेंट्स को कैरी कर सकता है, इवन अगर ज़रूरत पड़ने पे 27 स्ट्रेचर्स को तक यह कैरी कर सकता है। और दोस्तों, इसके पेलोड क्षमता नॉर्मल कंडीशन में करीबन 7050 किलोग्राम है तो वहीं पे ओवरलोड कंडीशन में करीबन 9250 किलोग्राम है। दोस्तों, अगर इस aircraft के आकार को देखा जाए तो इसका लंबाई करीब करीब 24.46 मीटर मतलब 80 फीट 3 इंच है तो वहीं पे इसका विंग स्पैन करीबन 25.81 मीटर मतलब 84 फीट 8 इंच है। Aircraft का हाइट 8.66 मीटर मतलब 28 फीट 5 इंच है तो वहीं पे इसके विंग एरिया करीबन 59 मीटर स्क्वायर मतलब 640 स्क्वायर फीट है। Aircraft के लिए maximum take off weight normal condition में करीबन 21,000 किलोग्राम और ओवरलोड कंडीशन में करीबन 23,200 किलोग्राम है, जबकि maximum landing weight normal condition में 20,700 किलोग्राम और ओवरलोड कंडीशन में 23,200 किलोग्राम ही है। दोस्तों एयरक्राफ्टों के फ्यूल कैपेसिटी को अगर देखा जाए तो ये करीबन इंटरनली 7650 लीटर फ्यूल को कैरी कर सकता है, जबकि एयरक्राफ्टों को इन फ़्लाइट भी रिफ्यूल किया जा सकता है। दोस्तों aircraft में इंजन के रूप में दो Pratt Whitney Canada P W one two seven G turboprop engine का इस्तेमाल किया गया है, जिनमें से हर एक इंजन का क्षमता करीबन 2644 हॉर्स पावर है। लेकिन दोस्तों ये जो इंजन है ये 2919 हॉर्स पावर तक क्षमता को इमरजेंसी कंडीशन में जनरेट कर सकता है। दोस्तों aircraft के अगर परफॉर्मेंस को देखा जाए तो ऑप्टिमल ऑल्टीट्यूड में इसका क्रूजर स्पीड करीबन 482 किलोमीटर है, जबकि इसके रेंज को अगर देखा जाए तो नॉर्मल पेलोड के साथ ये रेंज करीबन 1555 किलोमीटर है। ओवरलोड पेलोड कंडीशन में 1277 किलोमीटर तक ये उड़ान भर सकता है, जबकि थ्री टन के आसपास पेलोड के साथ ये 4500 किलोमीटर से अधिक डिस्टेंस कवर कर सकता है। पर दोस्तों, अगर aircraft एट टन तक पेलोड को कैरी करता है तो 2148 किलोमीटर तक आसानी से उड़ान भर सकता है। हालाँकि दोस्तों, aircraft के फेरी रेंज को देखा जाए तो ये 5000 किलोमीटर है और aircraft के सर्विस सीलिंग मतलब ऊंचाई में जाने का क्षमता देखा जाए तो ये करीबन 9000 मीटर से भी अधिक मतलब 30,000 फीट से भी अधिक है। पर दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों के सबसे खास बात यह है कि ये शॉर्ट टेक ऑफ़ और शॉर्ट लैंडिंग कर सकता है, जिनमें ये 840 मीटर से लेकर 940 मीटर के रनवे से जहाँ पे टेक ऑफ़ कर सकता है तो वहीं पे 420 मीटर के रनवे पे ये आसानी से लैंड कर सकता है। और दोस्तों, इन एयरक्राफ्टों का दूसरा सबसे खास बात यह है कि इसमें कुछ हार्ड पॉइंट्स भी है और रिपोर्ट के मुताबिक करीबन छह हार्ड पॉइंट मतलब तीन तीन हार्ड पॉइंट हर एक विंग के नीचे है, जिसके सहारे ये 800 किलोग्राम 500 किलोग्राम और 300 किलोग्राम के हथियारों को कैरी कर सकता है और कुछ एवियोनिक्स को भी ये कैरी कर सकता है, जिसके सहारे ये अलग अलग मिशन जैसे कि रिकॉनेसन, सर्वेलेंस जैसे मिशनों को भी अंजाम दे सकता है। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि भारत की तरफ़ से Transport aircraft के फ्लीट को मज़बूत करने के लिए किस तरीके से आगे बढ़ा जा रहा है, कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।